मंगय वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सो जाएगी ये न कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुट हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्योंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा घर के किसी स्यानी आदमी को बला लो स्याना ही हो जी मैं वो तो उस दिन ऐसी बच्चों के साथ थोड़ा जिन्दगी की हर दोड में अबबल परिवार का सबसे लाइक लाड़ला काम दाम कुछ करना नहीं सारा दिन जरते ही रहना बस हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था नहीं पैसे नहीं ले सकते जी दादी के थी इससे शफाच ली जाती है क्या तुम नोकरी करोगे बंदूग मिलेगी जी तो ढंड़ा बगएरा अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिन उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कॉट सरगी पिछे कान नहीं सुनी है चुप चुप सुन आपके गाव में दिल लग गया जी राजाती लड़कियों को यह रोपने से सर फट जाते हैं नकुगडाई हैं वे आपको गलत फैमी हुए जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है महाराजा के हुकम के मुताबिक आप सबको गाव खाली करना पड़ेगा कांदीजी ने कहा है कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़ काजा होता है छ में कालाजी सारा गशूर मंगे का है है जिंदिधी हार ले बोत Negro किया मंगे नहीं उलिफ चानला मुझे के लगता है? तुम लोग की तकलीफ का ऐसास नहीं है? अगर तुझे तकलीफ का एसास हता ना, तो अंगनेजों के तालवे ना चाड़ता तू तू बड़ा मतलब ही निकला मंगे, सिर्फ आपने बारे में सोचा, तू सच में फिरंगी हो गया है तू जित जावड़ा वक्त आगया हीरे, जैसे कुछ तैसा दिखाने का वक्त आपने खातर लड़ जातू, अपनी जित पे घर जातू, तू सिर्चा जंगी, नहीं फिरंगी, तू सिर्चा जंगी, नहीं फिरंगी फिरंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तू नहीं जावड़ा दिना बन, मैंने तूनानी दिर को कहानी कहानी आगे तुझे खुद नहीं आती और मुझे सुना रहे